हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी स्टैटिक जीके की क्लास होने वाली है और आज की क्लास में हम स्टैटिक जीके के top 30 super important question discuss करने वाले हैं। चाहे आपका आने वाला कोई सा भी एग्जाम है, army GD, clerk, tradesman, technical, आज की क्लास सभी के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण होने वाली है। तो सभी को अपना कंप्लीट टेस्ट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे प्रश्नों की संख्या टोटल 30 है और मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ 25 क्वेश्चन राइट करने का। पहला प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिएगा। रेड क्रॉस की स्थापना कब हुई थी? When was the Red Cross established? जल्दी से आंसर दीजिए, ऑप्शन आपके सामने सारे स्क्रीन पर हैं। तो आंसर मैच करेंगे। राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा आपका अठारह सन अठारह में रेड क्रॉस की स्थापना हुई थी और साथ में यहाँ से आपके दो तीन प्रश्न बनते हैं। देखिए, रेड क्रॉस दिवस जो है ये 8 मई को मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, रेड क्रॉस की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी आपकी हेनरी ड्यूनेंट ने। ध्यान रखिएगा, हेनरी ड्यूनेंट ने रेड क्रॉस की स्थापना की थी। रेड क्रॉस का हेडक्वार्टर पूछ सकता है एग्जाम में, जो कि पूछा भी गया है पहले, तो जिनेवा स्विट्जरलैंड आपको ध्यान रखना है। और रेड क्रॉस जो संस्था है इसको तीन बार शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। ये जितने भी मैं फैक्ट बताऊंगा ये सभी अपने आप में प्रश्न बनते हैं, ध्यान रखिएगा। अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं आते तो इसको आप रिवाइज करिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, तारापुर परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है? Where is Tarapur atomic power station located? Option है गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान। तो क्या आंसर करोगे? ऑप्शन सी जो आंसर दे रहे हैं महाराष्ट्र, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। सभी ने सही आंसर दिया है। चलिए आंसर मैच करते जाइएगा, लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, किस क्रांति का संबंध उर्वरक उत्पादन से है? चलिए, which revolution is related to fertilizer production? Option है स्वर्ण क्रांति, नीली क्रांति, रजत क्रांति, भूरी क्रांति। तो देखिएगा, उर्वरक उत्पादन, भूरी क्रांति का संबंध उर्वरक उत्पादन से है। ऑप्शन डी मैच करिए। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? साथ में नीली क्रांति ध्यान रखना है, मत्स्य पालन। क्लियर। रजत क्रांति अंडा उत्पादन।
क्वेश्चन नंबर चार देखिए, औरंग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? Where is Orang national park located? Option है असम, झारखंड, मिजोरम, मेघालय। क्या आंसर करोगे? तो आंसर आपको ऑप्शन ए देना है, औरंग राष्ट्रीय उद्यान असम में है। याद कर लीजिएगा, अ से औरंग है और अ से आपका असम है। औरंग राष्ट्रीय उद्यान असम। फाइव नंबर क्वेश्चन, शहर विजयवाड़ा किस नदी के किनारे बसा है? The city Vijayawada is situated on the banks of which river? तो देखिए पहला प्रश्न पूछ सकता है, शहर विजयवाड़ा कहाँ पे है, किस राज्य में है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश में है। क्लियर? और ये कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन बी आपको आंसर सही देना है, ऑप्शन बी राइट होगा जी। सिक्स नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Duleep trophy is related to which sport? Option बोल देते हैं क्रिकेट, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, गोल्फ। देखिएगा तीस प्रश्न जो हैं आपके ये पूरी तरह से स्टैटिक जीके के क्वेश्चन हैं। क्लियर? स्टैटिक जीके आपके एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है और ये तीस क्वेश्चन भी सुपर इंपॉर्टेंट ऐड किए हैं। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा क्रिकेट। सेवन नंबर का आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर सेवन। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर मदुरई में स्थित है? रामेश्वरम मंदिर, कामाख्या मंदिर, मीनाक्षी मंदिर या फिर जगन्नाथ मंदिर? सही जवाब देंगे ऑप्शन सी मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। साथ में रामेश्वरम मंदिर का पता होना चाहिए, तमिलनाडु। क्वेश्चन बनता है जी तमिलनाडु। कामाख्या देवी मंदिर तो पूछा जा चुका है ऑलरेडी, असम में है। साथ में जगन्नाथ मंदिर पुरी, और पुरी कहाँ पे है तो ओडिशा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, प्रसिद्ध सुखना झील स्थित है। Where is famous Sukhna lake located? Uttarakhand, Rajasthan, Chandigarh या फिर नई दिल्ली। अगर आप देखिए तीस में से तीस का स्कोर भी करेंगे तो भी मुझे कोई आश्चर्य नहीं होगा। अगर आप मेरे से तीन चार महीने से पढ़ रहे हैं तब बड़ी आसानी से कर लोगे। तीस में से अट्ठाईस करेंगे, देखिए नया सिनेरियो ऐड करता हूँ, जो तीस में से तीस स्कोर करेगा वो समझ लेना कि उसका आज का टेस्ट एक्सीलेंट लेवल पर है, उसकी तैयारी भी एक्सीलेंट लेवल पे है। जो तीस में से अट्ठाईस का टारगेट देगा वो समझ लेना कि उसका जो टेस्ट है वो गुड लेवल पे है।
क्लियर? उसका टेस्ट वेरी गुड लेवल पे है और मैंने आपको टारगेट दिया है 25 में से 30 करने का, सॉरी 30 में से 25 करने का। अगर आपने इतना अचीव कर लिया तो आपकी तैयारी एक अच्छे लेवल पे है, एक स्टेबल लेवल पे है। अब आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अचीव करने के बाद आपका स्कोर एक्सीलेंट लेवल पे था, वेरी गुड लेवल पे या फिर गुड लेवल पर। अगर इससे कम है तो आपको थोड़ी सी और तैयारी की ज़रूरत है। आपका अभी सेक्शन वीक है स्टैटिक जीके का, क्योंकि प्रश्न सारे आसान हैं। तो आंसर पे चलते हैं। सुखना लेक चंडीगढ़ में है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, बेगमपेट अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया ये भी। Where is Begumpet international airport located? Hyderabad, Kochi, Thiruvananthapuram, Chennai. सही जवाब ऑप्शन ए रहेगा हैदराबाद। सही आंसर दे रहे हो ना? क्वेश्चन नंबर दस देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह गुजरात में स्थित है? बताइए जी। Which of the following port is located in Gujarat? Paradip बंदरगाह, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, कांडला बंदरगाह या फिर विशाखापट्टनम बंदरगाह। तो देखिएगा कांडला बंदरगाह जो है यह गुजरात में है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। साथ में पारादीप बंदरगाह ध्यान रखिएगा ओडिशा, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह मुंबई, इसको हम नहावा शेवा बंदरगाह भी बोलते हैं। विशाखापट्टनम बंदरगाह आंध्र प्रदेश। क्लियर? ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, गांधी सागर बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? ऑप्शन है भागीरथी नदी, रावी नदी, सतलुज नदी या फिर चंबल नदी। तो यहाँ पे आंसर आपको ऑप्शन डी देना है, चंबल नदी। मैच करिएगा, जो ऑप्शन डी को दे रहे हैं वो बिल्कुल राइट आंसर दे रहे हैं। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, चित्रांगदा पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book Chitrangada? Option Mahadevi Verma, Amrita Pritam, Rabindranath Tagore या फिर जयशंकर प्रसाद। सही जवाब ऑप्शन सी रविंद्रनाथ टैगोर। तेरह नंबर क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? In how many fields the Nobel prize is given?
तो देखिए, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत पहले पूछ सकता है कब हुई थी? 1901 में। अल्फ्रेड नोबेल की याद में यह पुरस्कार दिया जाता है और अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। अल्फ्रेड नोबेल स्वीडन के वैज्ञानिक थे, ये ध्यान रखिएगा। तो देखिए, नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। कौन कौन से क्षेत्र में, मैं बोल देता हूं फटाफट। शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान और अर्थशास्त्र। क्वेश्चन नंबर चौदह, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? When is world ozone day celebrated? पंद्रह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर, पंद्रह सितंबर, सोलह सितंबर। तो क्या आंसर दे रहे हो? जो ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं सोलह सितंबर, वो बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन है? Who is the first Indian cricketer to be awarded Bharat Ratna? तो आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए को जिसने दिया है सचिन तेंदुलकर, उनका आंसर करेक्ट है। अच्छा, तीस प्रश्न के बाद मैं आपको एक प्रश्न होमवर्क के लिए तो दूंगा ही, साथ में ये वाला प्रश्न भी ऐड कर दो। सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न किस वर्ष प्रदान किया गया? सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए, वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? How many player are there in each volleyball team? Option A right answer होगा सिक्स। सत्रह नंबर क्वेश्चन, प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? Where was the first Asian Games held? Option है ओस्लो, टोक्यो, नई दिल्ली, नॉर्वे। तो उससे पहले क्वेश्चन बनता है, प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन कब हुआ था? ध्यान रखिए उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम एशियाई खेल हुए थे अपने भारत की राजधानी दिल्ली में। ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्लियर। अठारह नंबर देखिए, विजेंद्र सिंह का संबंध किस खेल से है? हॉकी, कुश्ती, मुक्केबाजी, क्रिकेट। क्या आंसर देंगे? तो ऑप्शन सी जो आंसर दे रहे हैं बॉक्सिंग, वो राइट आंसर दे रहे हैं। मैच करते जाइएगा, लास्ट में सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए। सीएनजी का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of CNG?
सही जवाब ऑप्शन बी रहेगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। हिंदी में बोलते हैं संपीड़ित प्राकृतिक गैस। अच्छा, ये क्वेश्चन साइंस का भी बनता है, पूछ सकता है इसका मुख्य घटक क्या है, तो मीथेन है। ट्वेंटी नंबर देखिए, तोता ए हिंद के उपनाम से कौन जाने जाते हैं? चलिए आंसर दीजिए। हर्षवर्धना, अलाउद्दीन खिलजी, हेनसांग, अमीर खुसरो। तो कौन जाने जाते हैं? अमीर खुसरो तोता ए हिंद के नाम से जाने जाते हैं या फिर भारत का तोता। ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। 21 नंबर क्वेश्चन देखिए, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? What was the real name of Gautam Buddha? Siddharth, Shuddhodana, Vardhaman या फिर रामदास। तो मैच करिए, ऑप्शन ए जो आंसर दे रहे हैं उनका राइट आंसर है। गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था, पूरा नाम बोला जाता है सिद्धार्थ गौतम। चलें आगे, 22 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। चेरोकान कहाँ का लोक नृत्य है? Cherokon is a folk dance of which place? Andhra Pradesh, Meghalaya, Mizoram, Tripura. तो चेरोकॉन जो है यह मिजोरम का लोक नृत्य रहेगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, खालसा पंथ की नींव किस सिख गुरु ने डाली थी? Which Sikh Guru laid the foundation of Khalsa Panth? Guru Gobind Singh, Guru Arjan Dev, Guru Ramdas या फिर गुरु नानक देव। तो देखिए यहाँ पर क्या ध्यान रखना है आपको, खालसा पंथ की नींव तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल 1699 में डाली गई, यानी कि इस दिन इसकी स्थापना हुई थी। और 13 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? बैसाखी का त्यौहार मनाया जाता है। ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन बनता है। क्लियर? तो इसकी नींव किसने डाली थी? गुरु गोविंद सिंह ने। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध तिरुपति मंदिर किस राज्य में अवस्थित है? In which state is the famous Tirupati temple located? Rajasthan, Telangana, Andhra Pradesh या फिर गोवा।
तो राइट आंसर मैच करिएगा, जो भी ऑप्शन सी को दे रहे हैं आंध्र प्रदेश, उनका आंसर करेक्ट है। तिरुपति मंदिर आंध्र प्रदेश में स्थित है। चलें आगे, चलिए 25 नंबर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। संविधान की आठवीं अनुसूची में मूलतः कितनी भाषाएं शामिल थी? How many languages were originally included in the eighth schedule of the constitution? तो देखिए, जब संविधान का निर्माण हुआ था, संविधान की आठवीं अनुसूची में उस समय टोटल चौदह लैंग्वेज थी। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अगर वर्तमान में पूछता तो वर्तमान में बाईस भाषाएं शामिल हैं। क्लियर है जी? छब्बीस नंबर देखिए इसी बात पर, चीन की संसद का नाम क्या है जी? बताइए। What is the name of the parliament of China? National People's Congress, House of Commons, National Assembly, People's Consultative Assembly. सही जवाब ऑप्शन ए रहेगा, नेशनल पीपल्स कांग्रेस। चाइना की संसद का नाम है, पार्लियामेंट का नेम है। 27 नंबर क्वेश्चन, फील्ड हॉकी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? France, Indonesia, Bhutan, Pakistan. Field hockey is the national sports of which country? Option D correct answer रहेगा, पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल है और अपने भारत का भी राष्ट्रीय खेल है, इसीलिए ये वाला प्रश्न ऐड किया है। 28 number question, Central Intelligence Agency CIA किस देश की गुप्तचर संस्था है? चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। China, Israel, Pakistan, America. तो देखिए सीआईए की फुल फॉर्म पूछेगा तो सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी ध्यान रखिएगा। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, अमेरिका का, अमेरिका की गुप्तचर संस्था है। ठीक है, 29 नंबर क्वेश्चन है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, ब्राजील की मुद्रा का नाम क्या है? What is the name of the currency of Brazil? Yuan, peso, real, euro. और देखिएगा आपके 28 फरवरी को जो एग्जाम हुआ था 2021 का ट्रेडमैन का, उसके अंदर ब्राजील की आपसे राजधानी पूछी थी। क्या पूछी थी? राजधानी क्या होती है? ब्राजीलिया।
मुद्रा क्या है? तो मुद्रा रियल है, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके बाद एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए मिलेगा, होमवर्क भी लेकर जाइएगा, पहले इसका आंसर दे दो। ओपेरा हाउस किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है? Opera House is the national monument of which country? और देखिए फिर से एक बार एलेबोरेट कर दूं कि अगर आपका स्कोर तीस में से तीस आता है तो समझिएगा आपकी जो प्रिपरेशन है वो एक्सीलेंट लेवल पर है। क्लियर? अगर तीस में से आप अट्ठाईस क्वेश्चन ठीक करते हो तो आपकी तैयारी वेरी गुड है, और अगर आप पच्चीस में से तीस का स्कोर करते हो तो समझ लेना आपकी तैयारी गुड है, यानी कि अच्छे लेवल पे है, एक स्टेबल लेवल पे है। अगर इससे कम स्कोर होता है तो समझ लो आपको थोड़ी सी तैयारी की ज़रूरत है, थोड़ा सा और अपना लेवल बढ़ाइएगा। प्रश्न सारे इजी लेवल के थे, तो बताइएगा ज़रूर कि इनमें से आपने कौन सा लेवल अचीव किया है, एक्सीलेंट, वेरी गुड या फिर गुड। क्लियर? तो देखिए इसका आंसर ओपेरा हाउस कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रीय स्मारक है और ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में लोकेटेड है। तो दोस्तों यहाँ पे आपके तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। बताइएगा आज की क्लास आपको कैसी लगी, हमारा पढ़ाया हुआ आपको कैसा लगता है। ये क्वेश्चन होमवर्क का है, कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। नारंग कप का संबंध किस खेल से है? Narang cup is related to which sport? Basketball, badminton, bridge, golf. Clear? इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। एक क्वेश्चन और पूछा है, सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न किस वर्ष मिला है? ये दो क्वेश्चन होमवर्क के लिए है, आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और बताइएगा आज का आपका लेवल कौन सा था। चलिए मिलते हैं फिर कल किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।